सब्सक्राइब कीजिए आप हमारे fatafat sikhe चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल fatafat sikhe में। तो आज हम देखेंगे कि सैमसंग टीवी में पिन को कैसे चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपको ये पता नहीं है तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि पिन को कैसे चेंज कर सकते हैं, वो भी सैमसंग टीवी में। ये जो सामने टीवी है, ये एन सीरीज का टीवी है सैमसंग का। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ करके। तो सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग में। तो यहाँ पे हम सेटिंग ओपन कर लेते हैं। सेटिंग में जाने के बाद आपको आ जाना है नीचे, एक जनरल का आपको आइकन दिखेगा, ठीक है। तो आपको जनरल वाले पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम जनरल पे क्लिक कर देते हैं। जनरल पे क्लिक करने के बाद आपको सिस्टम मैनेजर, यहाँ देखिए सेकंड ऑप्शन में सिस्टम मैनेजर दिख रहा है आपको, ठीक है। इसके राइट साइड में आप देखिएगा तो यहाँ पे देखिए क्या क्या सिस्टम मैनेजर के अंदर है वो सारा कुछ यहाँ पे शो हो रहा है। तो सिस्टम मैनेजर के अंदर एक चेंज पिन का आपको ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। तो हम सिस्टम मैनेजर पे ही क्लिक कर देंगे, ओके। जब सिस्टम मैनेजर पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए नीचे आते जाएंगे तो चेंज पिन का एक ऑप्शन दिख जाता है, बिल्कुल आपको दिख रहा होगा। ये देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ हल्का सा। ये देखिए चेंज पिन का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो हम चेंज पिन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही चेंज पिन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया विंडो ओपन हो जाता है। इसमें देखिए आपको लिखा हुआ है इंटर योर पासवर्ड, ठीक है। इसमें जो डिफॉल्ट पिन होता है वो जीरो होता है फोर टाइम्स, तो हम यहाँ पे जीरो फोर टाइम्स इंटर कर देंगे क्योंकि वही डिफॉल्ट हमारा पिन है अभी। तो ये देखिए हम इंटर कर रहे हैं जीरो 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 और ये देखिए जीरो, ठीक है। इसके बाद हम कर देंगे ओके पे क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आ रहा है option enter a new pin. यहाँ पे देखिए आप नया पिन यहाँ पे इंटर कर सकते हैं, ठीक है। उसको दोबारा नीचे भी आप इंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम करके दिखा देते हैं आपको, न्यू पिन इंटर कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है। अब नीचे फिर से पूछ रहा है इंटर न्यू पिन करें, ठीक है। मैं अभी आपको यहाँ पे जस्ट एग्जांपल बता रहा हूँ करके, अगर आपको जो भी पिन रखना है वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। और जैसे ही आप दोनों इंटर न्यू पिन और नीचे वाला भी इंटर न्यू पिन कर देंगे तो आपका नया पिन सेट हो जाएगा। तो यही बताना है दोस्तों, यहाँ पे अभी हमें नया पिन नहीं सेट करना है तो हम इसको कर देते हैं कैंसिल। आप अपने हिसाब से नया पिन यहाँ पे डाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी आपको आगे इससे अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेगी इस चैनल पे। Thanks for watching guys.
तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।